नमस्कार साथियों, Polytechnic Pathshala में आप सभी का स्वागत है। EDD फर्स्ट में जो है आपको एक क्वेश्चन बताया जा रहा है। क्वेश्चन तो काफ़ी लंबा है, मतलब ये इंटरनल वायरिंग में जितने भी क्वेश्चन हैं सब के सब लंबे हैं, लेकिन सभी क्वेश्चन का जो स्टेप है क्रम से, वो स्टेप यही है। बस स्टेप आपको जानना बहुत ज़्यादा क्या है, ज़रूरी है, ठीक है, कि हमें सबसे पहले क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो उस चीज़ को हमने पिछले लेक्चर में बताया। अभी एक टॉपिक उसमें और बचा है कि सामग्री में जो मतलब इंटरनल वायरिंग में जैसे दो रूम है आपका, एक वरांदा है, तो उसमें इंटरनल वायरिंग करने के लिए जो है, वायरिंग करने के लिए कितनी सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, उसका भी डाटा हमें क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। समझ में आया? अब जैसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखेंगे तो डाटा तो उसमें बहुत सारी चीज़ें लिखनी रहेंगी, लेकिन हमें सारी चीज़ों को लिखना ज़रूरी नहीं है। हमें केवल स्टेप को दर्शाना है, बस हमें केवल क्या दर्शाना है, स्टेप को दर्शाना है, ठीक है। वैसे लग रहा होगा कि EDD काफ़ी ज़्यादा लंबा है और ख़त्म नहीं हो पाएगा, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा चार दिन के अंदर जो है EDD आपका ख़त्म हो जाएगा। और एक दो दिन में मैं वो क्वेश्चन आपको बताऊंगा जिस क्वेश्चन को आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। EDD में बिल्कुल टेंशन लेने की किसी को भी ज़रूरत नहीं है। मैं जो क्वेश्चन दूंगा उसको आप पढ़ के जाइएगा, ठीक है, उसी में से सारे क्वेश्चन आएंगे, ये जान लीजिए, उसी में से सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बस थोड़ा धैर्य रखिए, बस इसको पढ़ते रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिए, बार-बार कहना अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। और क्या कहते हैं कि Estimating and Costing, सामग्री का Estimating and Costing। अभी जो हमने इंटरनल, अभी जो हमने वायरिंग की है उसमें क्या-क्या सामग्री लगेगा, कितनी मात्रा में सामग्री लगेगा, प्रत्येक सामग्री का जो है रेट क्या है, उसका मूल्य क्या पड़ेगा, फिर टोटल कैलकुलेशन करेंगे, फिर उसका लेबर कास्ट निकालेंगे, फिर कंटिजेंसी चार्ज निकालेंगे, फिर उसके बाद ओवरहेड चार्ज निकालेंगे। तो तमाम सारे चार्जेज होते हैं जो आपको पहले पढ़ा चुके हैं, वो आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। सब कुछ निकालिए चाहे ना निकालिए, लेकिन एक सीक्वेंस आपको क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। देखिए अगर पूरा एक क्वेश्चन में अगर पूरा पूछ लेता है, जैसे कह देगा कि मतलब दो रूम है और एक बरामदा है, उसमें आपको वायरिंग करना है, Estimating and Costing करना है, डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम बनाना है, प्लान डायग्राम बनाना है, सिंगल लाइन डायग्राम बनाना है, और उसके बाद जो है आपका केबल की लंबाई को कैलकुलेट करना है। केबल की लंबाई को कैलकुलेट करते हुए जो है आपका कंडुइट पाइप की लंबाई कितनी होगी, ये भी आपको क्या करना है, पूर्वानुमान भी आपको देखना है, और उसके बाद सामग्री का कैलकुलेशन भी करना है। तो अगर एक ही क्वेश्चन में ये सारी चीज़ें अगर पूछ ले रहा है तो इसका मतलब है कि वो क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन पचास नंबर का हो जाएगा। समझ में आया? लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं है। एक बार ऐसे चालीस नंबर का क्वेश्चन क्या किया था, पूछ लिया था।
तो इसमें जो क्वेश्चन देगा ना, छोटा ही क्वेश्चन देगा, या तो कहेगा लेआउट बना दीजिए, या तो एक ही उसको कहेगा, या तो ये कहेगा कि Estimating एंड Costing कर दीजिए जो भी सामग्री लगेगी। समझ में आया? तो अब मान लीजिए पूर्ण रूप से Estimating एंड Costing नहीं हो पा रहा है, लेकिन उस चीज़ को आपको दर्शाना पड़ेगा। जैसे अगर सीरियल नंबर है, सामग्री का विवरण है, मात्रा है, इकाई है, दर है, केवल इतना ही दर्शा देंगे ना, तब भी आपको उसमें से अगर वो बीस नंबर का है तो कम से कम आठ नंबर आपको केवल इसी पर मिल जाएगा, क्योंकि वो ये चीज़ देखेगा ना कि क्या क्या मेन मेन चीज़ उसने लिखा है कि नहीं। ठीक है, ये जो मेन मेन पॉइंट है, ये तो अंदर क्या लिखा है, अंदर वो सारी चीज़ों को थोड़ी ना पढ़ेगा। अंदर कुछ कॉमन चीज़ें होती हैं जिसे आप लिख सकते हैं, वो हर एक वायरिंग में उसे क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। समझ में आया? देखिए अभी जो वायरिंग किया गया है, अब यहाँ पर देखिए सामग्री का Estimating एंड Costing करना है। ठीक है, तो सामग्री का विवरण यहाँ पर देखेंगे क्या क्या सामग्री लगेगा। वायरिंग करने से पहले ये सारी चीज़ें की जाती हैं, आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि कोई भी प्रोजेक्ट अगर हमें इंस्टॉल करना है या डिज़ाइन करना है तो उस चीज़ को करने से पहले ये सारी सारी चीज़ें जो हैं हमें कैलकुलेट करनी पड़ती हैं। उसका प्लान डायग्राम बनाएंगे, सिंगल लाइन डायग्राम बनाएंगे, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम बनाएंगे। समझ में आया? ये सारे डायग्राम बनाएंगे, उसके बाद स्विचिंग डायग्राम बनाएंगे। इन सारी चीज़ों से ये पता चलता है कि हमें किस किस सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी और कितनी मात्रा में ज़रूरत पड़ेगी और कौन से कंपनी का चाहिए, क्या चाहिए, वो तो अपने ऊपर निर्भर है कि आप कितना सम-, महंगा सामान लगवाना चाहते हैं। तो इन सब की जानकारी, मतलब कोई भी प्रोजेक्ट तय, मतलब डिजाइन करने से पहले या इंस्टॉल करने से पहले जो है आप इसका ये सब कुछ करते हैं जो हमने स्टेप बताया है। तो इससे क्या होता है ना कि पूरे कास्ट का पता चल जाता है, सामग्री के बारे में पता चल जाता है, कास्ट के बारे में पता चल जाता है, और इसी को क्या बोलते हैं, Estimating एंड Costing बोलते हैं। समझ में आया? ये सब इंस्टॉल करने से ऐसा थोड़ी ना है कि जब प्रोजेक्ट हमने चालू कर दिया तब उसके बाद जो सामान लगेगा धीरे-धीरे सब एक एक करके मंगाएंगे, तो ऐसे तो हो नहीं पाएगा। आ-, ऐसा करने से, ये, ये स्टेप फॉलो करने से कभी भी हमारा प्रोजेक्ट का काम रुकता नहीं, वो कंटिन्यूअसली चलता रहता है, क्योंकि सामग्री हमारे पास पहले से आकर के रखी हुई होती है एडवांस में। समझ में आया? <coughs> अब देख लेते हैं क्या-क्या लगेगा। देखिए इसमें सबसे पहले लिखा गया है सामग्री का नाम व विवरण। सामग्री का नाम भी रहेगा और उसका विवरण भी रहेगा, ठीक है, पूर्ण रूप से। मात्रा, क्वांटिटी कितनी मात्रा में चाहिए, इकाई उसकी यूनिट क्या है, रेट क्या है, उसका मूल्य क्या होगा, रिमार्क मतलब आप क्या देंगे, टिप्पणी देंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या होगा, एक फ्यूज यूनिट लगेगा एमएसबी, एमएसबी लगेगा। आपको पता है कि एमएसबी मतलब मेन क्या कहते हैं, switch board, main switch board लगेगा। तो मेन स्विच बोर्ड में सबसे पहला पॉइंट है, देखिए एनर्जी मीटर के जस्ट बाद, एनर्जी मीटर तो कौन लगाएगा, बिजली विभाग लगाएगा, हमको तो उसको लगाना नहीं है। उसके बाद जो हमारा क्या कहते हैं एमएसबी है, उसको तो हमें खरीदना पड़ेगा ना। तो ये पाँच एम्पियर दो सौ पचास वोल्ट और डीपीआईसी फ्यूज यूनिट, ठीक है, ये चीज़ है। तो ये क्या है, एमएसबी हेतु, रिमार्क में क्या है, एमएसबी हेतु। अब इसमें क्या लिखना है, ये कितनी मात्रा में चाहिए, केवल एक चाहिए, समझ में आया। इसका इकाई कुछ इकाई इसका नहीं है। मान लीजिए नौ सौ रुपया एक एमएसबी का आ रहा है, एक जो हमारा फ्यूज यूनिट है नौ सौ रुपया प्रति फ्यूज यूनिट, नौ सौ रुपया पर फ्यूज यूनिट, फ्यूज यूनिट। हालांकि इतना लिखने की ज़रूरत आपको नहीं है, बस आप समझ जाइए। मतलब एक फ्यूज यूनिट जो है सिंगल फेज का, वो क्या होगा, नौ सौ रुपया प्रति फ्यूज यूनिट आएगा, ठीक है। उसके बाद इसका मूल्य कितना हो जाएगा, जब एक ले रहे हैं तो नौ सौ रुपया हो जाएगा। किसके लिए है, एमएसबी हेतु है, ठीक है, एमएसबी हेतु। उसके बाद फिर क्या है, आप डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड लेंगे, क्या लेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड लेंगे। तो ये तो आ, क्या कहते हैं आपका एमएसबी के लिए हो गया। अब पाँच एम्पियर दो सौ पचास वोल्ट सिंगल फेज द्विमार्गी, क्या होगा, द्विमार्गी होगा, क्योंकि दो सर्किट बन रहा है ना, जब दो सर्किट बनेगा तो द्विमार्गी होगा, एक सर्किट बनेगा तो एक मार्गी होगा, समझ में आया। तो दोनों सर्किट के लिए अलग अलग वायर निकलते हैं, तो यहाँ पर द्विमार्गी डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। आईसी बोर्ड, ये चीज़ तो आपको पहले ही बताया गया है, मतलब आयरन क्लैड होना चाहिए, जो हमारा बोर्ड होना चाहिए वो आयरन का होना चाहिए, क्लैड होना चाहिए, चारों तरफ से बंद, ठीक है। पाँच एम्पियर दो सौ पचास वोल्ट सिंगल फेज रहेगा, ठीक है, द्विमार्गी रहेगा क्योंकि दो सर्किट है आईसी। ये तो सभी में कंफर्म है, कहीं भी आप वायरिंग करेंगे तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कॉमन हैं, जो जिन्हें लगना ज़रूरी ही है, तो इसे तो आप आसानी के साथ लिख ही सकते हैं। मान लीजिए इसकी कितनी संख्या में लेना है, केवल हमें एक ही लेना है। अब पर जो है पर डीबी, यहाँ पर डीबी लिख लीजिए, पर डीबी डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, समझ में आया। आठ सौ रुपया पर डीबी है तो टोटल मूल्य इसका कितना हो गया, एक ही है तो आठ सौ रुपया हो जाएगा। देखिए सब चीज़ का दाम हम नहीं बताएंगे क्योंकि सब चीज़ का दाम जो है ना आपके बुकों में दिया है, आप अपने बुकों में पढ़ सकते हैं, और ना ही मैं पूरा यहाँ पे कैलकुलेशन करूँगा ये सब का। देखिए आपको भी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको स्टेप जानना क्या होता है ज़रूरी होता है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है बस। ऐसा ही एग्जाम में भी करना है, ऐसा नहीं है कि आप सभी सामग्री का नाम लिखते चले जाइए, सबका इकाई ये है वो है, सब लिखते चले जाइए, समझ में आया। एग्जाम में सारी चीज़ें चेक नहीं होती हैं, ये चीज़ आप अपने दिमाग में रख लीजिए। लेकिन हाँ, कुछ पॉइंट हैं जिन्हें लिखना ज़रूरी है। एमएसबी हो गया, फिर उसके बाद ऐसे कुछ कॉमन चीज़ें जो भी आपको याद में आए तो यहाँ पर आप लिख दीजिए। फिर उसके बाद कैलकुलेशन पूर्ण रूप से हो पाए या ना हो पाए, लेकिन उसका स्टेप लिखना क्या होता है, ज़रूरी होता है, ठीक है।
उसके बाद सागवान की लकड़ी का दोहरा बोर्ड चाहिए। सागवान की लकड़ी का दोहरा बोर्ड क्यों लेंगे भाई? M S B, M S B और जो डी बी होता है ना, उसी, उसी सागवान की लकड़ी पर उसे क्या किया जाता है, फिट किया जाता है। सागवान की लकड़ी पर ही उस बोर्ड को क्या करेंगे, फिट करेंगे। किसको? एम एस बी और डी बी को। तो ये एक, ये एक चाहिए हमें, मान लीजिए पाँच सौ रुपये प्रति है, पाँच सौ रुपये क्या है, प्रति लकड़ी का बोर्ड है, तो कितना टोटल हो जाएगा, पाँच सौ रुपया हो जाएगा। एम एस बी और डी बी के स्थापन हेतु, एम एस बी और डी बी के इंस्टाल इंस्टॉलेशन हेतु जो है हमारे सा, हमें सागवान की लकड़ी का दोहरा बोर्ड चाहिए। ये तो कॉमन है, ये तो हर जगह लगेगा, समझ में आया। अब फिर आ गया पीवीसी कंडुइट, कंडुइट पाइप लगेगा। आपको पता है कि कंडुइट पाइप की लंबाई कितनी है, समझ में आया। अब हमारे पास जो यहाँ पर क्या कहते हैं, वायरिंग में कंडुइट पाइप की जो लंबाई है वो अलग-अलग है। एक तो 16 एम एम के लिए है, एक 19 एम एम के लिए है और एक किसके लिए है, 25 एम एम के लिए है। समझ में आया। सबका हमने मेजरमेंट भी कर लिया है कि कौन कितने मीटर है। 16 एम एम का कितना मीटर लगेगा, 19 एम एम का कितना मीटर लगेगा और 25 एम एम का कितना मीटर लगेगा। तो पीवीसी कंडुइट में एक 16 एम एम का है, एक 19 एम एम का है और एक 25 एम एम का है। समझ में आया। 16 एम एम का 20.5 मीटर है, ये हमारा यूनिट है, ठीक है, इकाई है। तो 16 एम एम का 20.5 मीटर है, आपको पहले ही पता है क्योंकि आप पहले कैलकुलेट कर चुके हैं। 19 एम एम का कितना है, 5 मीटर है। 25 एम एम का कितना है, 6.75 मीटर है। अब यहाँ पर देखिए, ये जो कंडुइट पाइप है, तो सोल हमने मान लिया है कि सोलह एम एम का जो कंडुइट पाइप है ग्यारह रुपया, ग्यारह रुपया, यहाँ पे आर ऐसे लिखेंगे तो ठीक रहेगा, ग्यारह रुपये प्रति मीटर है। और 19 एम एम कितना है, पंद्रह रुपये प्रति मीटर है। और उसके बाद 25 एम एम का कितना है, बीस रुपये प्रति मीटर है। तो उसमें कैलकुलेशन कर देंगे तो वो आपका पैसा भी आ जाएगा, ठीक है। अब ये दाम अपने से बना करके कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन एक उचित रेट होना चाहिए जो मार्केट का रेट हो। समझ में आया? ऐसा नहीं कि बस एकदम से बढ़ा ही दीजिए या फिर एकदम से कम ही कर दीजिए, लेकिन जो लिखिए उसी के हिसाब से होना चाहिए। लेकिन फिर भी केवल आपको ये जानना है, सारी चीज़ें करनी ज़रूरी नहीं है। सोचिए इतना बड़ा एक क्वेश्चन मैं जो है चार पाँच दिन से मैं इसे क्या कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अभी तक ये कंप्लीट नहीं हुआ। लेकिन इस स्टेप को जानना आपके लिए क्या है, ज़रूरी है कि क्या क्या मतलब सामग्री जब Estimating एंड Costing करेंगे तो उसमें कैसे कैसे लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे उसका रेट भी क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं पैसे में। अब उसके बाद कंडुइट क्लैंप आता है। भाई कंडुइट जैसे मान लीजिए हमारा कंडुइट है, ये हमारा क्या है, कंडुइट है, तो इसको बंद करने के लिए, इसको फिक्स करने के लिए दीवार पर क्लैंप, क्लैंप की भी तो क्या पड़ेगी, ज़रूरत पड़ेगी। किसकी ज़रूरत पड़ेगी, क्लैंप की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो क्लैंप देखिए, कंडुइट क्लैंप एक 16 एम एम का आएगा, एक 19 एम एम का आएगा, एक 25 एम एम का आएगा। समझ में आया भाई। क्लैंप भी तो क्योंकि डायामीटर तीनों कंडुइट पाइप का क्या है, अलग-अलग है, तो अलग-अलग साइज का जो है आपका क्लैंप भी होगा।
तो मान लीजिए 16 एम एम का क्या लगेगा, एक पैकेट लगेगा। देखिए एक मीटर में तीन क्लैंप लगते हैं, एक मीटर में तीन क्लैंप लगते हैं, तो कितना मीटर है सोचिए, यहाँ पे क्या है, कितना मीटर है, जैसे बीस दशमलव पाँच मीटर है। एक चीज़ और ध्यान दीजिए, जो कंडुइट पाइप लेंगे ना वो दस परसेंट एक्स्ट्रा लेंगे, टोटल का दस परसेंट एक्स्ट्रा लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि कंडुइट पाइप काट काट पीट करके कभी कभार कहीं मोड़ उड़ाता है, जहाँ पर मोड़ना होता है, जोड़ना होता है, तो वहाँ पर कुछ कंडुइट पाइप कट जाती हैं और उनका नुकसान हो जाता है, ठीक है, मतलब उसको हम कहीं पर यूज नहीं कर पाते हैं। तो वहाँ पर अगर केवल आप एक्चुअल वैल्यू लेंगे तो क्या हो जाएगा, कम पड़ जाएगा, हमें एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। तो कितना एक्स्ट्रा लेना पड़ता है, दस परसेंट एक्स्ट्रा हमें क्या करना पड़ता है, लेना पड़ता है। वो आपके ऊपर है, आप दस पंद्रह परसेंट, बारह परसेंट, तेरह परसेंट जो भी आप ले सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि अपने पास एक्स्ट्रा पाइप रखते हैं तो बहुत ज़्यादा ले लेते हैं, समझ में आया। तो देखिए अब यहाँ पर क्या है, क्लैंप चाहिए, तो यहाँ पर हमने एक पैकेट लिखा है। कारण क्या है कि 16 एम एम का जो क्लैंप होगा, देखिए 16 एम एम कितना है, बीस दशमलव पाँच मीटर है, तो एक मीटर में तीन क्लैंप लगता है, तो 20 में कितना, बीस तिहाई साठ लगेगा, समझ में आया। और दशमलव पाँच और है, उसी में गुणा करेंगे तो एक प्रकार से देखा जाए तो क्या कहते हैं, पाँच तिहाई पंद्रह, तो पंद्रह और लगेगा तो पचहत्तर लगभग लग जाएगा, ठीक है। लेकिन हम एक पैकेट मंगा रहे हैं और एक पैकेट में कितना होता है, सौ होता है, ठीक है। तो ऐसे ही आप क्या कर सकते हैं, एक पैकेट मंगा सकते हैं, सोलह एम एम का आप बाईस मंगा सकते हैं, केवल इसके मीटर के अनुसार, क्योंकि एक मीटर में कितना लगता है, तीन लगता है, तीन क्लैंप लगता है, ठीक है। पच्चीस एम एम का, पच्चीस एम एम का कितना है, पच्चीस हमने कैलकुलेट कर लिया है, ठीक है। हालांकि देखिए अब इतना नहीं लिखना है, आप यहाँ पर एक दो पैकेट लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, दो पैकेट लिख सकते हैं, यहाँ पर भी एक पैकेट, यहाँ पर भी एक पैकेट। आपको एक्स्ट्रा लेना है तो आप एक पैकेट भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप लिख देंगे तो एकदम गलत हो जाएगा, समझ में आया। लेकिन यह है कि आप एक्स्ट्रा रखेंगे, रख करके क्या करेंगे, समझ में आया। जितनी हमें ज़रूरत है उतना ही करेंगे, लेकिन एक्स्ट्रा अगर आपके पास आ भी गया है तो उसे दुकानदार वापस ले लेता है। दुकानदार से सामान आप एक्स्ट्रा ले सकते हैं और उसके बाद जब लास्ट में वायरिंग करने के बाद जब बच जाता है तो उसे आप वापस कर सकते हैं, समझ में आया, ऐसा होता है। तो अब यहाँ पे क्या है, कंडुइट एल्बो, एल्बो भी लगेगा। एल्बो का मतलब है कि जहाँ पर मोड़ आ जाता है, जहाँ पर कंडुइट को क्या करना पड़ता है, मोड़ना पड़ता है, वहाँ पर एल्बो लगता है, समझ में आया। तो एल्बो आ जाएगा। अब उसके बाद कंडुइट सॉकेट आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जहाँ पर पाँच मीटर से अधिक लंबाई होने लगती है वहाँ पर सॉकेट लगता है। दो कंडुइट को आपस में जोड़ने के लिए जो है हम सॉकेट का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर कहीं भी पाँच मीटर लंबाई है ही नहीं, समझ में आया। यहाँ पर कहीं भी सीधी लंबाई पाँच मीटर पाँच मीटर से कम ही है, तो इस वजह से इसमें सॉकेट नहीं लगेगा। देखिए क्रम से आप देखते चले जाएंगे कि हमें क्या क्या चाहिए। पहले एमएसबी चाहिए, पहले उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड चाहिए, फिर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड और एमएसबी को फिट करने के लिए हमें लकड़ी का प्लेट चाहिए जो सागवान की लकड़ी होनी चाहिए। फिर जो है हम वायरिंग करेंगे तो उसके लिए हमें पाइप चाहिए, कितना एमएम का पाइप चाहिए और कितना मीटर है वो तो हमने पहले कैलकुलेट किया। फिर कंडुइट पाइप को फिट करने के लिए हमें क्लैंप की ज़रूरत पड़ेगी, सॉकेट की ज़रूरत पड़ेगी, एल्बो की ज़रूरत पड़ेगी। एल्बो वगैरह के बारे में आप अपने बुक में पढ़ सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो है इलेक्ट्रिकल में पढ़ाई नहीं जाती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे आपको खुद पढ़ना पड़ता है, ठीक है। फिर कंडुइट सॉकेट है, दो कंडुइट को आपस में जोड़ने के लिए जो है सॉकेट का प्रयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ पर इस वायरिंग में कहीं भी कंडुइट सॉकेट नहीं लगेगा क्योंकि पाँच मीटर से हर जगह क्या है, कम है। जैसे मान लीजिए हमारा कंडुइट है तो इसको जोड़ने के लिए आप ऐसे क्या करेंगे, सॉकेट यूज करेंगे, ठीक है। ऐसे सॉकेट क्या करेंगे, बीच में यूज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। फिर उसके बाद बुशिंग लगता है, बुशिंग लगेगा, लॉक नट लगेगा। मतलब बोर्ड में जो हमारे स्विच बोर्ड हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड हैं, उसमें बुशिंग और लॉक नट लगता है ताकि जो है हमारा कंडुइट हो, जो होता है वो ना तो अंदर घुस पाए ना तो बाहर निकल पाए। समझ में आया? एकदम फिक्स करने के लिए जो है बुशिंग और लॉक नट लगता है। तो मैं देखिए कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ कि कितनी संख्या में लगेगा, समझ में आया? बस ये जान लीजिए कि जहाँ जहाँ पर बोर्ड होगा, जहाँ जहाँ पे बोर्ड होगा और जहाँ जहाँ पे जंक्शन बॉक्स होगा, वहाँ पर जो है आपका बुशिंग और लॉक नट लगेगा। जैसे दो मार्गी जंक्शन बॉक्स बॉक्स है, हमारा जंक्शन बॉक्स कितना है, दो मार्गी है, ठीक है। ये ये हमारा दो मार्गी है, ठीक है। ये हमारा जंक्शन बॉक्स क्या है, दो मार्गी है, तो इसमें दो बुशिंग लगेंगे, दो लॉक नट लगेंगे। अगर यही हमारा बॉक्स जो है जंक्शन बॉक्स हमारा कितना मार्गी हो जाए, चार मार्गी हो जाए, तो इसमें चार लॉक नट लगेंगे और चार बुशिंग लगेंगे। समझ में आया? ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो जहाँ जहाँ पे जंक्शन बॉक्स लगे होंगे और जहाँ जहाँ पे आपके कहाँ क्या होंगे, स्विच बोर्ड होंगे या डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड होगा, वहाँ वहाँ पे आपका बुशिंग लगेगा और लॉक नट लगेगा कंडुइट पाइप को लॉक करने के लिए, मतलब बोर्ड से, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो बुशिंग लगेगा, बुशिंग भी आप अपने बुक में पढ़ सकते हैं कितना लगेगा। अब उस क्वांटिटी को मैं नहीं लिख रहा हूँ, हालांकि अठारह अठारह लगेगा इसमें जो है हमने कैलकुलेट किया है। और देखिए अभी क्या है, समय कम है, नहीं तो सारी चीज़ों को मैं बहुत अच्छे तरीके से कैलकुलेट करके बताता, लेकिन इस समय ये सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आपको क्या ज़रूरी है, क्या पढ़ के जाना है, वो चीज़ मैं कल आपको बता दूंगा, लेकिन अभी एक स्टेप पूरा जान लीजिए। <clears throat> जंक्शन बॉक्स लगेगा, जंक्शन बॉक्स कहाँ कहाँ पे लगेगा, जहाँ पर आपका आ, क्या कहते हैं, आ, जहाँ पर आपका फ़ैन होगा और जहाँ पर आपका जो है बल्ब होगा, वहाँ वहाँ पे क्या लगेगा, जंक्शन बॉक्स लगेगा। समझ में आया? वहाँ वहाँ पे जंक्शन बॉक्स आपका लगेगा। और उसके बाद जो है जंक्शन बॉक्स हो गया, इसमें दिखाई दे रहा है कि नहीं, लॉक नट तक दिखाई दे रहा है। अब इस देखिए, अब यहाँ पर जो है इसे मिटाना पड़ेगा।
अब देखिए सबका रेट होगा, उनकी क्वांटिटी को लिख करके उनका पैसा होगा कुछ, उसका कैलकुलेशन करके यहाँ पर पूरा कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके आगे का मैं पॉइंट बता रहा हूँ, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, सभी लोग एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, समझना ज़रूरी है। एग्जाम में अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो स्टेप याद रखिए, केवल स्टेप से आपका काम पूरा हो जाएगा, ठीक है। तीन चार दिन में मैं ड्राइंग ख़त्म कर दूंगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको अदर सब्जेक्ट भी पढ़ते रहना है, और अगर कोई वीडियो देख रहा है तो मेरे मतलब व्हाट्सएप पे मैसेज कर देगा कि ड्राइंग का एग्ज़ाम कब है, ठीक है। ये भी चीज़ आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अब देखिए ध्यान से देखिए, अब जो है ग्यारह नंबर आ गया। ग्यारह नंबर पे हमारा क्या है, ग्यारह नंबर पे हमारा जो है सीलिंग रोज है। ग्यारह नंबर पे हमारा क्या है, सीलिंग रोज है, सीलिंग रोज, सीलिंग रोज, ठीक है। अब सीलिंग रोज जो है आ, क्या कहते हैं, जहाँ पर फ़ैन होगा, जहाँ पे आपका फ़ैन होगा वहाँ पे क्या लगेगा, सीलिंग रोज लगेगा, ठीक है। अब कितनी संख्या में लगेगा ये अभी आप मत जानिए। सीलिंग रोज हो गया, और उसके बाद जो है आपका फिर आपका क्या कहते हैं, बारह नंबर क्या हो गया, ट्यूब लाइट हो गया। ट्यूब लाइट, ट्यूब लाइट हो गया तो ट्यूब लाइट में क्या होगा, कितनी संख्या में चाहिए आपको पता है, एक ही ट्यूब लाइट चाहिए तो मात्रा भी आप लिख सकते हैं। और उसके बाद सीलिंग रोज भी एक्स्ट्रा लिख सकते हैं, जितना आपका लगेगा सीलिंग रोज उससे ज़्यादा भी आप क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। लेकिन क्या क्या सामान लगेगा उसके बारे में आपको पता होना क्या है, ज़रूरी है। वो अलग बात है कि आप पूरा कैलकुलेशन करके लास्ट में ना लिखें, वो अलग बात है, लेकिन सामान के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ट्यूबलाइट लगेगा, फिर उसके बाद जो है तेरह नंबर पे आपका बल्ब लगेगा। बल्ब कितना लगेगा आपको पता है पहले ही, बल्ब कितना लगेगा, फिर एक बल्ब कितने रुपए का आता है, वो सारी चीज़ें आप समझ समझ रहे होंगे। बल्ब लगेगा, फिर उसके बाद जो है चौदह नंबर आपका फ़ैन लगेगा। क्या लगेगा, फ़ैन लगेगा। फिर उसके बाद फ़ैन कितनी संख्या में है, शायद तीन नंबर में है। बल्ब कितना है आपका, ट्यूबलाइट तो आपका वन लगेगा। बल्ब कितना लगेगा, दो, दो चार और एक पाँच, पाँच आपका क्या लगेगा, बल्ब लगेगा, ठीक है। और उसके बाद जो है पंद्रह नंबर आपका आ जाता है, फ़ैन लग गया, रेगुलेटर हो गया, फ़ैन एंड रेगुलेटर, Fan and regulator, fan and regulator, ठीक है। रेगुलेटर अलग लिखिए क्योंकि अलग अलग रेट होता है सबका। तो रेगुलेटर हो गया, रेगुलेटर हो गया, तो यहाँ पर आपका रेगुलेटर भी तीन ही होगा। और उसके बाद जो है बल्ब होल्डर हो गया, बल्ब एंड होल्डर, होल्डर समझ में आया? सब पाँच में चाहिए तो सबका रेट आप क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। उसके बाद सोलह नंबर क्या हो गया, सॉकेट हो गया, सॉकेट हो गया। तो सॉकेट भी आपको कितना चाहिए, तीन चाहिए सॉकेट, ठीक है। उसके बाद जो है आपका स्विच बोर्ड चाहिए, इंडिकेटर भी लगेगा ना, जैसे बोर्ड में अगर आप वायरिंग कर रहे हैं स्विच बोर्ड में तो आपको ये पता चले कि हाँ लाइट है कि नहीं है, तो आपको इंडिकेटर भी चाहिए, इंडिकेटर। तो इंडिकेटर भी मान लीजिए कितने स्विच बोर्ड हैं, एक दो और तीन है, ठीक है। तो तीन है तो तीन जो है आपके इंडिकेटर हो गए, ठीक है। फैन रेगुलेटर वगैरह हो गया। और उसके बाद जो है स्क्रू एंड पेंच, अट्ठारह नंबर है, S C R E W, screw and पेंच, P E T C H. इसे एक्स्ट्रा ले लिया जाता है, बाद में जब ज़्यादा पड़ता है तो अपने पास रखा भी जाता है और वापस भी कर सकते हैं आप, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर उसके बाद आपका आ जाता है वायर केबल, उन्नीस नंबर आपका क्या आ जाता है, केबल आ जाता है। अब केबल में जो है क्या लिया जाता है, एक तो डेढ़ एम एम का केबल लिया जाता है, एक दशमलव पाँच एम एम स्क्वायर का केबल लिया जाता है, और फिर उसके बाद दूसरा जो है आपका दो दशमलव पाँच एम एम स्क्वायर का केबल लिया जाता है। जो केबल जो है देखिए, जो केबल डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड और एम एस बी के बीच लगेगा वो ढाई एम एम का होगा, ठीक है। और उसके बाद डेढ़ एम एम का जो है कहाँ पर लगेगा, जो सर्किट वन और सर्किट टू है ना, उसमें जो वायर लगेगा वो क्या होगा, डेढ़ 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 एम एम का होगा। बाकी जितने वायर होंगे सब डेढ़ एम एम के लगेंगे। तो ये हो गया। फिर उसके बाद जो है अर्थ वायर लगेगा, आपका बीस नंबर हो गया अर्थ वायर। अब देखिए जितना मीटर है उस हिसाब से ले लिया जाएगा। अब जैसे होता है मार्केट में तार खरीदने जाते होंगे तो आप देखते होंगे कहेगा छः रुपये मीटर, चार रुपये मीटर, तीन रुपये मीटर, ठीक है। तो उसका रेट यहाँ पे लिख करके टोटल मूल्य मीटर के हिसाब से कैलकुलेट करके यहाँ पे लिख करके पूरा कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। तो इसमें हमको बहुत ज़्यादा आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है, इतना तो आप समझ ही रहे होंगे, ऐसा थोड़ी ना है कि इसको आप समझ नहीं रहे होंगे। फिर इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, फिर आगे और है।
तो आपका शायद बीस नंबर था, तो अर्थ वायर होगा, अर्थ वायर। हालांकि इतना ज़रूरी नहीं है, अब इतना आप लिख दिए ना तो इतना काफ़ी है, ठीक है। अब अर्थ वायर जो है कितने रुपये मीटर आता है, ठीक है, कितने रुपए मीटर आता है, तो उसका भी कैलकुलेशन आप आसानी के साथ कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे टोटल सामग्री का कास्ट या मटेरियल कास्ट क्या आ गया, मटेरियल कास्ट। कैलकुलेशन तो कैसे करेंगे आप जानते ही हैं, लास्ट में आपको क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। मान लीजिए मटेरियल कास्ट, मटेरियल कास्ट आपका यक्स आया है, कितना आया है, यक्स रुपया, ठीक है। तो लेबर कास्ट निकाल लेंगे, लेबर कास्ट आप निकाल लेंगे। फिर जो है आकस्मिक व्यय निकाल लेंगे, आकस्मिक व्यय निकाल लेंगे। फिर उसके बाद ओवरहेड चार्ज निकाल लेंगे, ओवरहेड चार्ज निकाल लेंगे। आपको परसेंटेज पता है कि कौन कितना परसेंटेज होता है, तो उस हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। लेबर कास्ट हो गया, आकस्मिक व्यय हो गया, ओवरहेड चार्ज हो गया, और उसके बाद जो है और कुछ जो भी चार्जेज होते हैं इसके अनुसार आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। अब जैसे लेबर कास्ट होता है बीस परसेंट या तीस परसेंट क्या किया जाता है, लिया जाता है। लेबर कास्ट तो आपको पता है तीन तरीके से निकाला जाता है, एक पॉइंट के आधार पे निकाला जाता है, डेली बेसिस पे आप कितना पैसा दे रहे हैं, समझ में आया, और एक मटेरियल, मटेरियल का कास्ट जितना आता है उसके आधार पे क्या किया जाता है, निकाला जाता है। तो इस तरीके से कैलकुलेशन किया जाता है। तो ये सारे स्टेप हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका यहीं पे क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और कैसे कैलकुलेशन करना है ये चीज़ हमने आपको क्या कर दिया है, बता दिया है, ठीक है। अब समय कम होने की वजह से अब दूसरा या तीसरा चौथा क्वेश्चन जैसे टू बी एच के हो गया, दो बेडरूम हो गया, ठीक है, उसके बाद किचन हो गया, दो बेडरूम, किचन, लेटरिन, बाथरूम जो भी होता है सब में वायरिंग होती है, ठीक है। तो उसके लिए मैं अभी नहीं बता रहा हूँ। थ्री बी एच के होता है, अब ऐसे मल्टी स्टोरी बिल्डिंग वगैरह होती है तो उसमें भी वायरिंग की जाती है, तो उसमें तो मान लीजिए बहुत बड़ा कैलकुलेशन होगा, उसे भी आपको पढ़ाया जा सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। अगर चीज़ों को आप एक ही चीज़ों में समझ जाएं तो आपके लिए क्या है, काफ़ी है। कंपटीशन के एग्ज़ाम के लिए, तैयारी के लिए आपके इतना क्या है, काफ़ी है, ठीक है। लेकिन और पढ़ाने से क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें जो आ, मतलब धीरे धीरे होती हैं वो याद हो जाती हैं। याद करने का मतलब जैसे अभी कि आ, हम फ्यूज कितने एम्पियर का लगाएंगे, अगर करंट इतना है तो फ्यूज कितने एम्पियर का लगाएंगे, उसके लिए क्या मेजरमेंट होता है, उसके लिए क्या डाटा होता है, तो ये सब बार बार करने से क्या होता है, वो सारी चीज़ें याद हो जाती हैं, जिसकी वजह से कंपटीशन में आए हुए क्वेश्चन वो आपके आसानी के साथ क्या हो जाते हैं, सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो ये रहा ये क्वेश्चन का स्टेप। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, वायरिंग करना है, ठीक है। अभी बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन होते हैं, अब आपको आपका ये चैप्टर जो है पांचवा चैप्टर यहीं पे समाप्त हो जाता है। अब आपको पावर वायरिंग बताएंगे, जो इंडस्ट्रियल वायरिंग होती है उसके बारे में क्या करेंगे बताएंगे, वो भी जो है आज समाप्त कर देंगे। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद।